मुंबई बनाम RCB के बीच खेले गए इस रुमान्चक मुकाबले में कई बड़े रिकॉर्ड्स तूटे हुए दिखाई दिये तो वहीं मैच में मुंबई ने 6 विकेट से जीत अपने नाम की आईए एक नज़े डालते हैं कि कौन-कौन से बड़े रिकॉर्ड इस मैच के दोरान बने और ठूटे आईपेल के सीजन मुंबई इंगल से तीसरी बार दोसो या उससे अधिक के लक्षे का पीछा तफलता पूर्वक किया एक सीजन में तीन बार यहाँ कारणामा करने वाली मुंबई पहली टीम बन गई है इससे पहले पंज़ाब ने साल 2014 और चेन्ने ने साल 2018 में दो दो बार यहाँ कारणामा किया था मुंबई अब IPL में सबसे कम गेंदों में दोसों से अधिक रनों का पीछा करने वाली टीम बन गई है मुंबई ने इस मैच को 21 गेंद शेश रहते हुए अपने नाम जीत किया सूर्य कुमार यादव को इस मुकाबले में बैतरीन प्रदर्शनी के लिए प्लेयर आप दे मैच सहित कुल 5 अवार्ड दिये गए अगर इन सभी अवार्ड की मिली धन राशी को जोड़ा जाए तो सूर्या ने कुल 5 लाख रुपे की कमाई की तो वही सूर्य कुमार यादव ने इस मुकाबले में अपने IPL करियर का सरवाधिक नीजी स्कोर बनाया है सूर्या के बले से 83 रनों की पारी निकली इससे पहले सूर्या का IPL में सरवाधिक स्कोर 82 रनों का है